नमस्कार, मैं ansh mathur, आप देख रहे हैं city news bareilly.
congress पार्टी के कार्यकर्ता आज एक चैनल के खिलाफ ही धरने पर बैठ गए हैं, जिसमें आज उन्होंने जमकर नारेबाजी की। आपको बताएं कि कहां पर बैठे हैं congress के कार्यकर्ता धरने पर और कहां पर पुलिस ने उनको खदेड़ा, ये पूरी रिपोर्ट देखिए हमारे साथ।
मुर्दाबाद मुर्दाबाद, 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 हाय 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 हाय, aaj tak चैनल हाय हाय मुर्दाबाद, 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 sambit patra मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद।
पिछले ही कुछ दिनों टीवी debate पर sambit patra भाजपा प्रवक्ता और दूसरी तरफ राजीव त्यागी congress प्रवक्ता के बीच में टीका टिप्पणी टीवी पर होती हुई आपने काफी देखी होंगी। उन्हीं में एक मामला ये था कि जब उन पर टीका टिप्पणी की जा रही थी तो इसी बीच कुछ ऐसी बातें पर्सनली उनको टीवी पर बोली गईं, जिसे कई लोग आहत भी हुए, जिसको देखते हुए आपने देखा होगा कि टीका टिप्पणी से ही आहत होकर कई लोग अपनी जान गंवा बैठते हैं। लगातार सोशल मीडिया में और इसके साथ मीडिया में वायरल होता सुशांत सिंह का मामला भी कुछ कमेंट को ही लेकर था। उनको भी किसी की बात कोई बुरी लगी और आज नतीजा आपके सामने है। कुछ ऐसा ही मामला है कि कभी-कभी किसी की छोटी सी बात किसी के दिमाग में घर कर जाती है और वो घर करने के बाद इंसान अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठता है। ऐसा ही कुछ मामला राजीव त्यागी का भी है, जो कि congress प्रवक्ता रहे, अब वो हमारे बीच नहीं है। बेंगलुरु हिंसा की वजह में उनको भी माना जा रहा है, जिसके बाद उनकी हत्या कर दी गई। जिसके बाद congress के कार्यकर्ता आनन फानन में aaj tak के हेडक्वार्टर पहुंच गए, जहां पर उन्होंने नारेबाजी शुरू कर दी। वहां पहुंची पुलिस ने covid-19 की गाइडलाइंस का भी हवाला दिया, लेकिन congress कार्यकर्ताओं ने एक ना सुनी और आखिरकार यूपी की योगी पुलिस ने एक्शन दिखाते हुए कांग्रेसी कार्यकर्ताओं को खदेड़ दिया। इसके साथ ही जो नहीं माने उनको जीप में बैठाल कर ले जाया गया।